जय हिंद। थाने में तैनात दारोगा नई पोस्टिंग पर आई एक कांस्टेबल को तीन बार प्रेग्नेंट कर देता है और फिर किसी को कुछ भी बताने पर अंजाम भुगतने की धमकी भी देता है। महिला कांस्टेबल की सुंदरता को देखते ही पहली बार में दारोगा का दिल उस पर आ जाता है और फिर वो उसे अपनी कार में घर पर छोड़ने की जिद करने लगता है। दारोगा की बातों में आकर यह महिला कांस्टेबल उसकी गाड़ी में बैठ जाती है। पहली बार गाड़ी में जाती है, उसके बाद यह सिलसिला रोज शुरू हो जाता है और फिर एक दिन यह दारोगा अपनी बातों में लेकर इस महिला के साथ शारीरिक संबंध स्थापित करता है। शारीरिक संबंध स्थापित करने पर पहली बार महिला कांस्टेबल प्रेग्नेंट हो जाती है तो दारोगा उसे गर्भपात कराने की सलाह देता है। उसके बाद दूसरी बार जब ये प्रेग्नेंट होती है तो भी महिला को यही करने के लिए कहा जाता है, पर जब तीसरी बार ऐसा होता है तो महिला सोचती है कि इस बार मैं ऐसा नहीं करूंगी। दारोगा के कहने के बावजूद महिला अबॉर्शन नहीं करवाती और अपनी सारी सच्चाई जाकर एसपी को बयान कर देती है। दारोगा की यह करतूत जहां जहां पुलिस विभाग में पहुंच रही है वहां वहां उसकी थू-थू हो रही है। वहीं दूसरी तरफ इस दारोगा के खिलाफ मुकदमा कायम कर दिया गया है। जय हिंद। एक महिला कांस्टेबल को उसकी सुंदरता की इतनी बड़ी सजा मिली कि उसे दारोगा द्वारा तीन बार प्रेग्नेंट किया गया और उसके बाद तीनों बार उसका अबॉर्शन करवा दिया गया। फाइनली ये बात पहुंची सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस के पास और खुद इस महिला ने अपनी सारी कहानी बयान कर दी, जिसके बाद दारोगा के लिए बड़ी समस्या खड़ी हो गई। ये कहानी मैं आपको बताऊंगा, पर सबसे पहले आप सबसे अपील कि आप लाखों की गिनती में हमारी वीडियोस को देख रहे हैं पर आप चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रहे, इसलिए अगर यूट्यूब पर देख रहे हैं तो फौरन चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए और कमेंट कीजिए। इसके साथ ही अगर फेसबुक पर देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को लाइक कीजिए और वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कीजिए। उत्तर प्रदेश के मुरादाबाद के मझौली थाने में हेल्प डेस्क पर एक नई महिला कांस्टेबल की ज्वाइनिंग होती है, यानी उसकी पोस्टिंग होती है। अपनी ड्यूटी ज्वाइन करने के बाद यह महिला लगातार अपना काम शिद्दत से कर रही थी और अच्छे से कर रही थी। तभी अचानक पास से गुजर रहे दारोगा ललित चौधरी ने इस कांस्टेबल को देखा तो देखता ही रह गया, क्योंकि ये देखने में खूबसूरत थी और वो अपनी आंखें इससे नहीं हटा सका। थोड़ी देर में दारोगा ने इसके पास आकर पूछा कि आप कहां की रहने वाली हैं। महिला कांस्टेबल ने बताया कि मैं अलीगढ़ के एक गांव की रहने वाली हूं। जिस गांव का इस महिला कांस्टेबल ने नाम बताया, दारोगा ललित ने कहा कि मेरा ननिहाल वहीं पर है, यानी कि मेरी मां का मायका वहीं पर है। फिर क्या था, दोनों में ऐसा लगा कि जैसे अपने पास का कोई मिल गया हो, कोई अपना मिल गया हो। महिला को भी इस दारोगा के साथ कंफर्टेबिलिटी फील होने लगी और दोनों आमतौर पर एक दूसरे से बात करने लगे।
बातचीत में दारोगा ने बताया कि मैं बुलंदशहर का रहने वाला हूं। बस फिर क्या था, दोनों में एक तरह से पहली मुलाकात में ही दोस्ती सी हो गई। इसके बाद महिला कांस्टेबल रात की ड्यूटी के बाद घर जाने वाली थी। जब वो घर जाने वाली थी तभी इस दारोगा ललित ने कथित तौर पर उसके पास आकर पूछा कि तुम घर जाओगी, अकेले जाओगी, परेशान होगी, इसलिए मेरी कार में बैठ जाओ, मैं तुम्हें घर छोड़ दूंगा। महिला कांस्टेबल को लगा कि शायद मेरा कोई अपना ही ये मुझसे पूछ रहा है। उसके बाद वो कार में बैठ जाती है और फिर अपने घर चली जाती है। इसके बाद ये घर छोड़ने का सिलसिला यहीं खत्म नहीं हुआ। जब भी आमतौर पर ये महिला कांस्टेबल ड्यूटी से फ्री हुआ करती, दारोगा बस यही ताक देखता रहता कि जैसे ही उसकी ड्यूटी खत्म होगी उसके बाद मैं इसे घर छोड़ने के लिए पूछ लूंगा। दारोगा रोज इस महिला कांस्टेबल को घर छोड़ने का बहाना ढूंढता रहता और धीरे-धीरे दोनों के बीच में नजदीकियां बढ़ने लगी। एक दिन नजदीकियां ऐसी बढ़ चुकी थी कि ये दारोगा की हिम्मत हो जाती है और इस महिला कांस्टेबल को अपने कमरे में ले जाता है और वहां पर धीरे-धीरे ये एक दूसरे के करीब आते हैं और फिर शारीरिक संबंध स्थापित करने के लिए ये दारोगा कहता है। महिला कांस्टेबल शुरुआत में कथित तौर पर मना करती है और उसके बाद ये दारोगा उसे ऐसी पट्टी पढ़ाता है और उसे कहता है कि मैं तुमसे जल्द शादी कर लूंगा और महिला कांस्टेबल के साथ वो शारीरिक संबंध स्थापित कर लेता है। अब यह सिलसिला एक दिन का नहीं था, बल्कि आए दिन ऐसा ही सिलसिला शुरू हो गया। अचानक एक दिन महिला कांस्टेबल के पेट में दर्द हुआ तो उसने दारोगा को फोन करके सारी बात बताई। दारोगा उसको अपने साथ ले जाता है और उसका अल्ट्रासाउंड करवाया जाता है। अल्ट्रासाउंड में पता लगता है कि ये महिला कांस्टेबल प्रेग्नेंट है। उसके बाद दारोगा भी हैरान परेशान रह जाता है। फिर उसे जब कुछ नहीं सूझता तो वो कहता है कि अभी बहुत जल्दी हो जाएगी, तुम इस बच्चे को गिरा दो, तुम्हें गर्भपात कराना होगा। इसके लिए महिला भी तैयार हो जाती है और वो एबॉर्शन की दवाइयां खा लेती है, जिसके बाद उसका बच्चा एबॉर्ट हो जाता है। कुछ समय दोनों एक दूसरे से दूर रहते हैं, पर कुछ दिनों के बाद फिर से दोनों के बीच में नजदीकियां बढ़ने लगती हैं और फिर एक दूसरे के साथ शारीरिक संबंध बनाने का सिलसिला शुरू हो जाता है। महिला इस बार भी मना नहीं कर पाई, क्योंकि ये दारोगा उसे इस तरह से अपनी बातों में ले लिया करता था कि पूरी तरह से उसकी जो मानसिक शक्ति थी या यूं कहें सोचने की शक्ति थी, वो दारोगा के हाथों में आ चुकी थी। ऐसे ही समय गुजरता जाता है और फिर एक दिन महिला कांस्टेबल को पेट में दर्द होता है। इस बार फिर से उसे शक होता है, वो चेक करवाती है और उसे पता चलता है कि वो एक बार फिर से प्रेग्नेंट हो गई है।
इस बार वो फिर से दारोगा को फोन पर बताती है, तो जब फोन पर दारोगा को ये बात बताई जाती है वो फिर से दुखी हो जाता है और इस बार महिला उसे कन्फ्रंट करती है। वो कहती है कि अगर तुम मुझसे शादी करना चाहते हो तो इस बार मैं बच्चा नहीं गिराऊंगी। पर दारोगा कहता है कि नहीं, अभी जल्दी हो जाएगी, तुम्हें बच्चा गिराना ही पड़ेगा। अब फिर ये सिलसिला यूं ही चल पड़ता है। दोनों आए दिन एक दूसरे से मिला करते, पर एक दिन ऐसा होता है जो इनके रिलेशन में या संबंधों में कहें कि खटास पैदा कर देता है और दोनों के बीच में दूरियां बढ़ने लगती हैं। एक दिन दारोगा का फोन इस महिला कांस्टेबल के पास रह जाता है। तभी फोन की घंटी बजती है। घंटी बजने पर यह महिला कांस्टेबल फोन को उठाती है। वहां से दूसरी तरफ एक महिला बात कर रही थी। वो महिला इस कांस्टेबल से पूछती है कि तुम कौन बोल रही हो। इधर से कांस्टेबल पूछती है कि तुम कौन बोल रही हो। दूसरी महिला बताती है कि मैं दारोगा ललित चौधरी की पत्नी बोल रही हूं। जब इतनी बात ये महिला कांस्टेबल सुनती है तो दोनों के बीच में कहासुनी हो जाती है, क्योंकि दारोगा की जो पत्नी थी वो अब ये जानना चाहती थी कि ये महिला कांस्टेबल आखिर कौन है और उसके पास मेरे पति का फोन कैसे पहुंचा है। कहासुनी होने के बाद फोन तो रख दिया जाता है, पर उसके बाद कांस्टेबल दारोगा से बहुत ज्यादा लड़ती है और उससे कहती है कि तुमने मुझे शादी के नाम पर झांसा दिया और शादी के झांसे के बदले तुम मेरे साथ लंबे समय तक शारीरिक संबंध बनाते रहे, दो बार गर्भपात भी करवाया गया, पर अब मैं ये सब बर्दाश्त नहीं करूंगी, मैं अपनी जिंदगी अपने तरीके से जीऊंगी। कुछ दिनों बाद ये महिला कांस्टेबल अपने घर उत्तर प्रदेश के अलीगढ़ चली जाती है। अलीगढ़ जाकर वो अपने घर वालों को पहले ही बता चुकी थी कि मैं अब शादी करना चाहती हूं। घर वाले इस कांस्टेबल के लिए एक अच्छा लड़का ढूंढ भी चुके थे, क्योंकि वो सरकारी नौकरी में थी, इसलिए लड़का ढूंढने में ज्यादा परेशानी नहीं हुई। इसलिए घर जाते ही इस लड़की की सगाई कर दी जाती है और सगाई के बाद ये फिर आकर अपनी ड्यूटी ज्वाइन कर लेती है। जब ये बात दारोगा को पता चलती है तो उसे बहुत गुस्सा आता है। वो महिला कांस्टेबल के पास जाता है और उससे मारपीट करने लगता है। उससे सवाल करता है कि तुमने सगाई कैसे की, क्योंकि मैं तुमसे प्यार करता हूं और मैं शादी करना चाहता हूं। पर महिला कांस्टेबल ने कहा कि मैं अपना जीवन तुम्हारे साथ खराब नहीं कर सकती। अब दोनों के बीच में जब कन्फ्रंटेशन होती है और मारपीट तक की नौबत आ जाती है, उसके बाद फिर कुछ दिन बीत जाते हैं। कुछ दिन बीतने के बाद फिर से दोनों के बीच में नजदीकियां बढ़ने लगती हैं। एक बार फिर से दारोगा इस महिला कांस्टेबल के साथ फिजिकल रिलेशन बनाने लगता है, पर महिला कांस्टेबल सोचती है कि अब इस पर रोक लगानी पड़ेगी। उसके बाद वो अपना ट्रांसफर मुरादाबाद से सीधा अमरोहा करवा लेती है। वो सोचती है कि अगर इस दारोगा से दूर रहूंगी तो मैं अपने एक नए जीवन की शुरुआत कर पाऊंगी। और फिर आता है 19 December साल 2023 का दिन। अचानक से महिला को फिर से पेट में दर्द होता है। वो एक बार फिर समझती है कि शायद इस बार फिर से मैं प्रेग्नेंट हो गई हूं। जब वो चेक करवाती है तो पता लगता है कि इस बार फिर से महिला प्रेग्नेंट है, वो गर्भवती है। वो एक बार फिर से ये बात दारोगा को बताती है और दारोगा कहता है कि तुम फिर से एबॉर्शन की दवाई खा लो। जब महिला कांस्टेबल ये बात सुनती है तो इस बार उसे इतना गुस्सा आता है कि वो इस दारोगा को सबक सिखाने की बात सोचती है। वो दारोगा से कहती है कि मैं अब ये बात अफसरों को बताऊंगी और मैं ये बच्चा भी नहीं गिराऊंगी। जब दारोगा ये बात सुनता है तो वो कहता है कि मेरे पास तुम्हारे कई वीडियोस और फोटोज हैं, अगर तुम ये बात किसी को भी बताओगी तो मैं उन्हें सोशल मीडिया पर लीक कर दूंगा और तुम्हें जगह-जगह बदनाम कर दूंगा। कांस्टेबल कहती है कि मैं अब शिकायत करके रहूंगी। ये बात सुनने के बाद दारोगा थोड़ा डर जाता है और वो सीधा अमरोहा पहुंच जाता है इस कांस्टेबल के पास। उसके साथ एक बार फिर से कथित तौर पर मारपीट करता है। अब ये महिला कांस्टेबल अपने कुछ दोस्तों से सलाह लेती है और फिर आता है 3 जनवरी का दिन। एसपी कुंवर अनुपम सिंह अपने दफ्तर में बैठे थे। कांस्टेबल उनके दफ्तर में पहुंचती है और उनके सामने अपना दर्द बयान करती है। उन्हें पूरी बात शुरुआत से बताती है कि किस तरह वो हेल्प डेस्क पर ज्वाइन करने आई थी और किस तरह इस दारोगा ने उनसे दोस्ती बढ़ाई और उसे 3 बार प्रेग्नेंट कर दिया और तीनों बार उसका बच्चा गिराने की कोशिश की गई। 2 बार तो वो बच्चा गिरा चुकी है, पर तीसरी बार भी उसे ऐसा करने के लिए कह दिया गया। जब एसपी साहब ये बात सुनते हैं तो उन्हें काफी गुस्सा आता है और वो सीधा फोन मिलाते हैं महिला थाने में। वो कहते हैं कि एक महिला कांस्टेबल आपके पास आएगी, उसकी बात सुनिए और केस दर्ज कीजिए। फिर ये महिला कांस्टेबल महिला थाने में पहुंचती है, वहां पर अपनी सारी बात बताती है, जिसके बाद इस मामले में एफआईआर दर्ज की जाती है। इस बार जो ये एफआईआर दर्ज की गई वो दारोगा, उसके भाई और उसकी पत्नी के खिलाफ दर्ज की गई। एफआईआर में भाई का नाम इसलिए जोड़ा गया कि जब महिला ने दारोगा को धमकी दी कि मैं तुम्हारी शिकायत सीनियर अफसरों से करूंगी, तो उसके भाई ने भी महिला कांस्टेबल को कई बार कथित तौर पर धमकी दी। दारोगा और उसके परिवार के ऊपर आईपीसी की धारा 376, 323, 313, 504, 506 और एससी एसटी एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज किया गया है। अब जो धारा 376 है आईपीसी की, वो मैं पहले भी आपको कई बार बता चुका हूं, ये बहुत संगीन धारा है। रेप के मामलों में ये धारा लगाई जाती है। इसमें कम से कम minimum to minimum quantum of punishment होता है 20 साल और अधिक से अधिक सजा हो सकती है लाइफ इंप्रिजनमेंट, और साथ में जुर्माना भी होता है।
अगली धारा है आईपीसी की धारा 323, जिसके तहत स्वेच्छा से किसी को हर्ट करने के लिए पनिशमेंट दी जाती है। इसके तहत 1 साल तक की सजा हो सकती है या फिर 1000 रुपए फाइन या फिर दोनों हो सकते हैं। अगली धारा है आईपीसी का सेक्शन 313, जिसमें महिला की सहमति के बिना उसका अगर गर्भपात कराया जाता है तो ये सेक्शन लगाया जाता है। इसमें 10 साल तक की सजा हो सकती है, मिनिमम सजा 10 साल तक की है और अधिकतम लाइफ इंप्रिजनमेंट हो सकता है और इसके साथ जुर्माना भी होता है। अगली धारा है आईपीसी की धारा 504, शांति भंग करने के इरादे से जानबूझकर अगर किसी का अपमान किया जाता है तो ये धारा लगाई जाती है। इसमें अधिकतम सजा 2 साल की हो सकती है, साथ में जुर्माना हो सकता है या फिर दोनों हो सकते हैं। अगला है आईपीसी का सेक्शन 506, जिसमें आपराधिक धमकी के लिए सजा दी जाती है। इसमें 2 साल तक की सजा हो सकती है या फिर जुर्माना हो सकता है या फिर दोनों हो सकते हैं, 2 साल की सजा और जुर्माना। अगला है एससी एसटी एक्ट, जो इस दारोगा पर लगाया गया है। इसके तहत स्पेशल कोर्ट्स की व्यवस्था है ताकि स्पीडी ट्रायल हो सके, जल्द से जल्द मामले को निपटाया जा सके। इसमें कम से कम सजा 6 महीने की होती है और अधिकतम सजा उम्र कैद की हो सकती है। इसके साथ ही जुर्माना भी इसमें लगाया जाता है। तो कुल मिलाकर इस मामले में दारोगा ने शुरुआत में महिला के साथ कई बार शारीरिक संबंध बनाए, 3 बार प्रेग्नेंट किया, पर जो अब अंजाम देखने को मिलेगा अगर ये मामला कोर्ट में स्टैंड करता है तो दारोगा की नौकरी जाना तय है। जय हिंद।